Good morning friends, today is twenty first November और हम लोग डिस्कस करेंगे एक एडिटोरियल फ्रॉम the Hindu और एक कम्प्लीटली आपको हिंदी में मिलने वाला है और grammar के रूल का तड़का मिलने वाला है। यहाँ देखिए, English is a tool that you can use. English एक टूल है या टूल की भांति आप यूज कर सकते हो। You will amuse, और आप एंटरटेन होंगे, अम्यूज होंगे विद क्रिएटिविटी एंड क्यूरियोसिटी। अगर आपके अंदर उत्साह है तो क्रिएटिविटी करेंगे और अम्यूज होंगे इंग्लिश को टूल की भांति यूज करके। क्लियर? आज का हमारा एडिटोरियल है end of a dream run. देखिए, अगर मैं यहाँ देख लूँ, आज जो आर्टिकल आता है वो नाउन के आगे आता है। क्लियर? ड्रीम रन, एक सपने की दौड़, मैं ले सकता हूँ सपने की दौड़, वो क्या हुई? खत्म हुई। यानी कि एक सपना था जिसके पीछे हम दौड़े जा रहे थे, दौड़े जा रहे थे वर्ल्ड कप जीतने का, वो क्या हो गया? एंड हो गया, क्योंकि ऑस्ट्रेलिया जीत गया। ठीक है, यानी एक सपने की दौड़ का खात्मा हुआ या ख़त्म हुआ। एडिटोरियल का टाइटल है, इसको मैं हाईलाइट करने वाला हूँ और बहुत ज़बरदस्त वोकैब मिलने वाली है। कुछ वोकैब तो ऐसी मिलेगी जो आपके माना कि एग्जाम से रिलेटेड नहीं है, एग्जाम में नहीं आएगी, बट चीज़ें आप आरसी पढ़ते हैं या कॉम्प्रिहेंशन पढ़ते हैं तो वहाँ पर इस्तेमाल होता है, तो वो आपको मालूम होना चाहिए। हालांकि इसमें बहुत सारी वर्ब ऐसी हैं जो कि या नाउन बहुत ही इंपॉर्टेंट है। देख लेते हैं। साथ ही साथ आप वीडियो को लाइक कर सकते हो अगर आपको अच्छी लग रही है, ठीक है, और शेयर कर सकते हैं। क्लियर? वोकैब के साथ साथ आपको क्विज भी मिलेंगे और वो आपको खुद करने होंगे, दूसरे दिन को मैं करा दूंगा। ठीक है, फिलहाल वोकैब देख लीजिए, वोकैब को डिस्कस कर लेते हैं और मुझे आप बताना, लगभग पंद्रह वोकैब है, आप बताना कि आपको कितनी आती है। क्लियर? इनडोमिटेबल, इनडोमिटेबल का मतलब है जिसे हम हिला ना सकें या फिर जिसे जीता ना जा सके। इम्पॉसिबल टू सबड्यू, यानी इसे कंट्रोल करना क्या हो, इम्पॉसिबल हो। नेवर से टू डाई, क्या बोल सकते हैं? Never से टू डाई, हाइफन लगा के लिखना जरूरी है और इंडोमिनेंट का सिनोनिम है ये। क्लियर? अब नेक्स्ट वर्ड है एंग्विश। एंग्विश का मतलब होता है वेदना, व्यथा, कष्ट, परेशानी, ये सब के एंग्विश के मीनिंग है। एक्सट्रीम मेंटल डिस्ट्रेस, जब आप मेंटली बहुत ही ज़्यादा परेशान होते हैं उसे एंग्विश बोलते हैं। हार्ट पेन, ये सारे के सारे इसके क्या हैं, सिनोनिम है। नेक्स्ट है ऑरा। ऑरा का मतलब होता है वातावरण या प्रभाव मंडल। ऑरा का मतलब जैसे कि मान लीजिए आप हैं और आपकी पर्सनालिटी और आपका जो डोमिनेंस है उस क्षेत्र में ज़्यादा है और आपको हर कोई ग्रीट करता है, नमस्ते करता है, सलाम करता है, तो आपकी पर्सनालिटी, आपका ऑरा, उसको हम ऑरा कहेंगे, जो कि बहुत ही प्रभाव में है। आपका एक क्षेत्र ऐसा बना दिया जहाँ पे आपकी पर्सनालिटी बहुत ही जानी जाती है अच्छी, और आपको भी जाना जाता है। ठीक है, उसे कहते हैं हम ऑरा। समझ में आ गया? Distinctive but intangible quality surrounding a person, यानी कि एक पर्सन के आसपास की जो एरिया होता है या क्षेत्र होता है उसमें आपको किस रूप में जाना जाता है, ठीक है, आपका नाम होता है, उसी को हम ऑरा बोलते हैं।
इनविंसिबल, इनविंसिबिलिटी, अजेयता, इसको हम जीत ना सकें, यानी कि the property being difficult, impossible to defeat. एक प्रॉपर्टी ऐसी है जिसको हम हरा ना सकें, उसका गुण ऐसा है, प्रॉपर्टी का मतलब यहाँ पे गुण से है, जमीन जायदाद से नहीं है, ठीक है, इसको हम हरा ना सकें। ट्रॉट का मतलब धीरे धीरे दौड़ना होता है, अ स्लो पेस ऑफ रनिंग, धीरे धीरे दौड़ना। वैंक्विश का मतलब परास्त करना, बस में करना। Come out better in a competition, ठीक है, कंपटीशन में अच्छे परफॉर्म कर पाना, किसी को हरा देना, तभी तो अच्छा परफॉर्म कर पाओगे, फिर वो गायब हो जाए वैंक्विश का मतलब, ठीक है। स्टेचर का मतलब होता है महिमा, कद, ठीक है, high level of respect gain, कि आपने कितना रेस्पेक्ट गेन किया हुआ है, वो आपका स्टेचर कहलाएगा। स्लगिश का मतलब निष्क्रिय होता है, इनएक्टिव होता है, ठीक। और का मतलब आ रहा है अस्त व्यस्त, क्या होता है? अस्त व्यस्त, नॉट फंक्शन प्रॉपरली, काम अच्छे से ना करना। किक इन एक फ्रेजल वर्ब है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है और काफ़ी बार पूछी गई है। Begin operating and having an effect, get start, get started, clear, ध्यान रखना है। साउथ पॉ, ये तो इंपॉर्टेंट नहीं है लेकिन आपको मालूम होना चाहिए, लेफ्ट हैंडेड बॉलर को साउथ पॉ बोलते हैं, ठीक है, साउथ पॉ, डब्ल्यू नहीं बोला जाएगा, ध्यान रखना। बेलिजरेंट ये भी, भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है क्योंकि इसका मतलब लड़ाकू होता है, हॉस्टिलिटी या कॉम्बेटिवनेस बोल सकते हैं, क्लियर है। कंसोलेशन का मतलब दिलासा होता है, एक्ट ऑफ कंसोल्डिंग या कंसोलेट, कंसोलिंग, ठीक है, एक्ट ऑफ कंसोलिंग यानी कंसोलेशन, ये नाउन हो गया, ये आपका वर्ब हो गया, ठीक है, दिलासा देना। एम्पैथी का मतलब संवेदना होता है, understanding and entering into another's feeling, यानी किसी की फीलिंग को, किसी की परेशानी को, ठीक है, समझना। ड्रॉट का मतलब अकाल होता है, जहाँ पर कुछ भी ना हो, यानी कि प्रोलॉन्ग शॉर्टेज, एक लंबे दौर से बारिश नहीं हो रही है या खाना नहीं है या कोई चीज़ नहीं हो, उसे अकाल बोलते हैं, ठीक है। बोला भी जाता है कि पहले अकाल पड़ गए वहाँ पे। अगर मैं बात करूँ सी एच एस एल का पी वाई क्यू है, एक क्यूज है ये आपको, ठीक है, ये आपको सॉल्व करना है, क्लियर है। क्वेश्चन क्या है, choose the word that can substitute the given group of word, a speech made without preparation. Question क्या है, मैं हाईलाइट करता हूँ, ये लीजिए, a speech made without preparation, speech जो है बिना किसी तैयारी के करना। यूलॉजी, क्रोनिकल, पैरेबल, एग्जाम्पोर, ठीक है, आपको ध्यान रखना है एक्सटेम्पोर, ठीक है। तो देख लेते हैं कौन सा आंसर होगा, कल मैं कराई दूंगा। Your ear has three main, outer, middle and inner, इसमें क्या भरा जाएगा, प्लग, सब्जेक्ट्स, पार्ट, इवेंट्स, ठीक है, ये भी आया हुआ है, आपको बताना है कि इसमें कौन सा आंसर हो सकता है।
क्लियर हो गया? तो आज की बुकैब और आज की क्यूज कैसे लगे मुझे ज़रूर कमेंट करके बताएं। और इसमें 15 वर्ड दे रखे हैं, 15 में से कुछ वर्ड तो ऐसे हैं जो आप चलो नहीं पता होगा, लेकिन फिर भी मैक्सिमम आपको कितना पता है मुझे ज़रूर ज़रूर कमेंट किया करो और थोड़ा ना शेयर कर दिया करो यार। आप लोग थोड़ा वीडियो देखते नहीं हो, इसलिए क्या है आगे नहीं बढ़ पाते, रनिंग में नहीं आ पाती। अगर क्लिक थ्रू रेट अच्छा होगा ना फिर आगे बढ़ पाएगी। दूसरा है, मैं इसे समझा देता हूँ, ठीक है, इसे पहले रब कर देता हूँ, फिर आपको ज़्यादा बेहतर समझ में आएगा। अगर मैं आपके 15-20 मिनट लूँगा भी ना तो आपके लिए बहुत ही फ्रूटफुल होगा वो। ये लीजिए, इन्होंने क्या बोला है कि India came up, came up मतलब सामने आना, सामने आना या पढ़ना। अगेंस्ट, शॉर्ट, शॉर्ट का मतलब छोटा, अगेंस्ट खिलाफ, किसके खिलाफ? ऑस्ट्रेलिया के, कि इंडिया ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ छोटा पड़ गया। डेस्पाइट का मतलब के बावजूद, ठीक है, इसको हम बोलते हैं इंस्पाइट ऑफ, ठीक है। तो फिर या फिर डेस्पाइट लगाइए, डेस्पाइट के साथ ऑफ नहीं आता, एरर ऐसे ही करके दिया जाता है कि डैश के साथ ऑफ, डेस्पाइट के साथ ऑफ लगा दिया, अब बताना इसमें एरर क्या है, ठीक है। ऑफ नहीं आता डेस्पाइट के साथ और इसके साथ ऑफ आता, ध्यान रखना कि despite starting as the favourites, कि स्टार्टिंग जो है इंडिया ने ऐसे की थी कि जैसे कि वो जीतने वाला है। फेवरेट्स का मतलब यहाँ पे सबके लिए फेवरेट होना कि वो इंडिया जीतेगा ही जीतेगा, लेकिन एंड में आकर के क्या हुआ, India came up short against Australia, कि ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ या ऑस्ट्रेलिया के सामने उसका कद है ना या फिर इसका परफॉर्मेंस है ना वो छोटा पड़ गया। क्लियर, समझ गए ना, समझ गए। तो ये था आज का टाइटल, सब टाइटल कहेंगे इसे। अच्छा, मैं इसे थोड़ा थोड़ा एक्सप्लेन कर देता हूँ। देखिए, टू डिकेड्स अपार्ट, दो दशकों के अलावा India again ran into Australia in a World Cup final, result was the same, कि दो दशकों के बाद इंडिया सामने आया ऑस्ट्रेलिया के, ठीक है, ये ऑस्ट्रेलिया के, ऑस्ट्रेलिया से लड़ा, खेला ऑस्ट्रेलिया के साथ in the World Cup final में। The result was same, result पहले ही रहा, जैसे पहले इंडिया ऑस्ट्रेलिया से नहीं जीत पाया वैसा आज भी नहीं जीत पाया। क्लियर। अच्छा, आगे देख लेते हैं। इन्होंने बोला है कि in 2003 edition climax at Johannesburg, Johannesburg Ricky Ponting's man were an overwhelming opposition, कि 2003 की बात करें, 2003 में जो संस्करण हुआ था या उसमें वर्ल्ड कप हुआ था क्लाइमैक्स एट जॉनबर्ग में, ठीक है, कहाँ पर, जॉन्सबर्ग में। रिकी पॉन्टिंग की जितने भी कैप्टन थे रिकी पॉन्टिंग और जिनके जितने भी खिलाड़ी थे वर एन ओवरवेलमिंग ओपोजिशन, कि वो ओवरवेलमिंग थे। ओवरवेलमिंग का मतलब बहुत ही उत्सुक थे, उत्साह था उनके अंदर, इसलिए वहाँ भी जीत गए वो।
यह सेंटेंस ये क्या कहना चाह रहे हैं? Latest summit clash at Ahmedabad Narendra Modi stadium proved no different as a Pat Cummins and his man remained equally indomitable. कि लेटेस्ट समिट की बात करें या लेटेस्ट जो एडिशन हुआ था या वर्ल्ड कप हुआ था, क्लैश क्या था? अहमदाबाद अहमदाबाद स्टेडियम में था, नरेंद्र अहमदाबाद के नरेंद्र मोदी स्टेडियम में था। प्रूव साबित हो गया no different as Pat Cummins की पैट जो थे, ठीक है, एंड उसके जितने भी खिलाड़ी थे, जो कैप्टन है, ठीक है, ऑस्ट्रेलिया के, और इनके जितने भी खिलाड़ी थे इक्वली पहले की तरह कैसे रहे, इनडोमिटेबल, मतलब उन्हें हरा नहीं सकते आप। उनका जो परफॉर्मेंस है ना बहुत ही बेस्ट है, इसलिए उन्हें हरा नहीं पाए, यानी कि इंडिया एक तरीके से लूज, आ, हार गया। इन बोथ चैंपियनशिप, दोनों ही चैंपियनशिप में देखें, the force seem to be with India until the final hurdle, दोनों ही चैंपियनशिप, ठीक है, फोर्स सीम्ड जो उनकी ताकत थी दिखाई देती थी टू बी विद इंडिया, कि इंडिया ही जीतेगा अनटिल द फाइनल हर्डल, जब तक कि फाइनल हर्डल सामने नहीं आया। बाकी जब जितने भी, आ, मतलब गेम हुए फाइनल, अ, वर्ल्ड कप से पहले, तो उसमें लग रहा था इंडिया जीतेगा, लेकिन फाइनल में तो ऑस्ट्रेलिया बाजी मार गया। सौरव गांगुली देन, तब की बात करें सौरव गांगुली, रोहित शर्मा नाव, और अब रोहित शर्मा, पहले कौन थे सौरव गांगुली, अब रोहित शर्मा नाव। आर, ध्यान देना ये भी सब्जेक्ट है, ये भी सब्जेक्ट है, दो सब्जेक्टों को जोड़ा गया है तो आर से यूज किया हुआ है। एंग्विश्ड कैप्टन, ठीक है, अब दोनों की जो कैप्टन जो थे बिल्कुल एंग्विश हो गए, परेशान हो गए, यानी कि मेंटली डिस्टर्ब्ड हो गए, क्योंकि पता चल रहा है कि वो हारने वाले हैं, जैसे ही उनको पता चला परेशान हो गए, कहने का मतलब सिंपल सी अगर हम कहें परेशानी वाली बात। आगे देखें, the man in blue were in terrific form all through the world cup, कि जो मैन इन ब्लू इंडिया की बात कर रहे हैं कि वो टेरिफिक थे पूरे वर्ल्ड कप के दौरान। The batters and bowlers, bowlers had this aura, कि उनका जो ऑरा था ना बैटर का और बॉलर का दोनों का, इनविंसिबिलिटी, ऐसा लग रहा था उन्हें जीत नहीं पाएँगे। 10 matches were won the trot and even Australia was vanquished in the early part of the campaign. क्या कह रहे हैं कि 10 मैच वर वन, 10 मैच जीते गए, ऑन द ट्रॉट जो अभियान चल रहा था एक तरीके से, या जैसे कहते हैं ना धीरे धीरे चलना, ट्रॉट का मतलब धीरे धीरे चलना, कि जब धीरे धीरे चलना या शुरुआत में मैच में, even the Australia was vanquished, Australia vanquish का मतलब हारना, गायब हो गई वहाँ से, हार गई। In the early part of the campaign, जब कैंपेन के अभियान के जब शुरुआत में मैच हो रहे थे तो वहाँ हार गई थी ऑस्ट्रेलिया। क्लियर।
आगे इसे मैं रब कर देता हूँ। तब अच्छा इंडिया का परफॉर्मेंस दिखाई दे रहा था, लेकिन बाद में तो कुछ नज़ारा ही बदल गया। आगे देखिए, to defeat all rival in round robin league phase reflected India's consistency, but as Australia showed yet again final of multi team ICC even through up the unique challenges. कि डिफीट ऑल द राइवल, सारे राइवल्स जितने भी इंडिया ने, आ, जितने भी गेम खेले उसमें क्या हुआ, जीता गया। यानी कि लीग, जितनी भी लीग में उन्होंने गेम खेले, फेजेस रिफ्लेक्टेड इंडियाज कंसिस्टेंसी, कि इंडिया की कंसिस्टेंसी को रिफ्लेक्ट किया बहुत ही अच्छे तरीके से, यानी इंडिया जीत रही थी। But as Australia showed yet, Australia ने दोबारा दिखा दिया, पहला हारा फिर दोबारा दिखा दिया क्या, final of multi team ICC event through of the unique challenge. कि जब फाइनल में आते हैं, बहुत सारी टीमें आती हैं फाइनल में, तो उसमें क्या होता है, बहुत यूनिक चैलेंज होता है अलग का। मतलब जब फाइनल में आ जाते हैं ना तो टीम बहुत ही टाइट हो जाती है, परफॉर्म मतलब करना ही करना उसे बेहतर है, ये सोच लेती है। क्लियर। आगे देखिए, the man from down under have now won six world cup and Cummins their current skipper has grown in stature. कि जो मैन है ना नीचे से ऊपर आए, सिक्स वर्ल्ड कप जीत चुके हैं क्यूमन के। देयर करंट स्कीपर, उनके जो अभी के करंट, अ, स्पीकर हैं, हैज़ ग्रोन इन स्टेचर, उनकी जो स्कीपर हैं जितनी भी उनकी वैल्यू उतनी बढ़ गई। स्टेचर का मतलब महिमा है, वैल्यू, ग्लोरी या फिर ठीक है स्टेटस इतना बढ़ गया है कि वो जीतेंगे, ऐसा फील होता है। पहले तो नहीं था ऐसा, लेकिन अभी कुछ ज़्यादा हो गया ऑस्ट्रेलिया वालों का। India's final on a sluggish pitch with dry spot affect India's free bowling batter. कि संडेज फाइनल, जो संडे में जो फाइनल हुआ था, ऑन अ स्लगिश, स्लगिश मतलब धीरे धीरे, पिच जो पिच थी ना वो धीरे धीरे, विद ड्राई स्पॉट, वहाँ ड्राई स्पॉट बन गए थे, affect the India's free flowing batters, कि जितने भी बैटर्स थे उनको फ्री फ्लो में वो खेल नहीं पा रहे थे इसी वजह से। ठीक है, पिच का स्लगिश, पिच पर स्लगिश होना या फिर वहाँ पर पिच उतनी अच्छे से परफॉर्म या पिच पर उस वाली पिच पर वो अच्छे से परफॉर्म नहीं कर पा रहे थे इंडिया वाले। Even if Rohit, Virat Kohli and K L Rahul score, Rohit ने, विराट कोहली ने, के एल राहुल ने स्कोर अच्छा किया। The other found their timing going awry, कि उनकी और बाकी के, इनके अलावा बाकी के जो प्लेयर थे उनकी जो टाइमिंग थी या वो अच्छा परफॉर्म नहीं कर पा रहे थे। और जीतने के लिए सबका परफॉर्मेंस अच्छा होना चाहिए। A total of 240 was not enough, 240 का जीत पाना कोई बड़ी बात नहीं थी। To test Australian litter at night specially with the dewy kicking. जब डूइंग का मतलब होता है, ड्यू का मतलब होता है थोड़ा गीलापन होना हल्का सा। जब वहाँ शुरुआत हुई तो, तो ऐसा लग रहा था कि टेस्ट में वहाँ जीत पाना कोई बड़ी बात नहीं थी, रात में स्पेशली अगर हो मैच, ठीक है, ओस गिरती है और ओस में शुरुआत होना क्योंकि अभी सर्दी है, हैं, तो क्या हुआ, पहले तो ज़्यादा बड़ी बात नहीं, लेकिन रात में बाद में करना जी खेल पाना तो ये टफ काम हो गया।
आगे देखिए, रिड्यूसिंग ऑस्ट्रेलिया 47 फॉर 3, कि reducing Australia to 47 for 3, India had window opportunity but Travis had shut the door with one of the finest turns in the history of world cup final. अच्छा, ये सेंटेंस यहाँ पे दूसरा यहाँ पे है। अब देखिए, देखिए ये कहना क्या चाहता है कि रिड्यूसिंग ऑस्ट्रेलिया टू 47 फॉर 3, कि ऑस्ट्रेलिया को रिड्यूस कर दिया 47 पे ही, यानी कि 47 पे, ठीक है, यानी कि 3 विकेट, ऐसा मान लीजिए 3 विकेट पे ही इसने 47 से बंद कर दिया उसको गेम ऑस्ट्रेलिया का। इंडिया ने, India has a window, India के पास मौका था, ये अपॉर्चुनिटी थी, ठीक है, बट लेकिन जो ट्रेविस है ना, Travis had shut the door, उन्होंने एकदम डोर बंद कर दिया, उन्होंने बाजी पलट दी with one of the finest turns of the history, बिल्कुल फाइनेस्ट व्यक्ति है, टर्न्स का मतलब शतक से है यहाँ पे, ठीक है, वर्ल्ड कप फाइनल कि उन्होंने शतक मारा। द साउथ पॉज 137, ठीक है, तो उन्होंने साउथ पॉज जो बाएँ हाथ से खेलते हैं, will be spoke about a long for long, वो लगभग 137 रन बनाए उन्होंने, ठीक है, तो ये कहीं ना कहीं बाजी पलटने वाला गेम हो गया उसके लिए। आगे वाला सेंटेंस देख लेते हैं क्या है। ये देखिए सेंटेंस हमारा यहाँ पर है। आगे उन्होंने बोला है but perhaps the game turning point was when he took a diving catch, जब डाइविंग कैच ली to end Rohit belligerent knock, कि रोहित को के जैसी कैच लिया गेम ही पलट गया। इंडिया फ्रोज, इंडिया एकदम ठंडा आ गया रोहित को आउट होते ही। Australia great win lean heavily on the incredible fielding, कि उनकी जो फील्डिंग थी बहुत टाइट थी, इनक्रेडिबल अविश्वसनीय। When Allan Border left lifted the World Cup at Kolkata's Eden Garden 1987, Allan Border जो थे उन्होंने 1987 में जीता world cup. It signal new phase of Australian dominance, और यही वहाँ से चला आ रहा है कि वर्ल्ड कप ज़्यादातर जो है ना कौन ले जाता है, ऑस्ट्रेलिया ले जाता है। क्लियर, इन लोगों की फील्डिंग और वैसी गेम पलट देते हैं लास्ट में आकर के। With Cummins doing the same, Cummins के जितने भी फील्डर थे या प्लेयर थे वो सेम कर रहे हैं। Just reiterated his nation leading position in cricket, यही बात दोहराते आ रहे हैं। रिट्रीट का मतलब दोहराना, कि इनकी जो क्रिकेट में पोजीशन है ना वो बेहतरीन है। आगे देखिए sentence, meanwhile Kohli found no consolation, Kohli को कोई भी सांत्वना नहीं दी in winning the player players of tournament award. The coach Rahul Dravid spoke about the emotion running high in the Indian dressing room, कि राहुल द्रविड़ हो या कोई भी हो, राहुल या कोहली हो, तो इनको बिल्कुल भी सेटिस्फेक्शन नहीं हो रहा था इस तरह से जब हारने वाली बात आ गई इनकी, तो मतलब सहन नहीं कर पा रहे, उनको रोना आ रहा था एक तरीके से। प्लेइंग डेट 2003 द फाइनल, 2003 में जब फाइनल हुआ, having now observed how his bar ran into Aussies all over again, Dravid was full of empathy. ठीक है, उस समय द्रविड़ एक सांत्वना, एक फीलिंग जान पा रहे थे। बट जैसे कि जो लूज, जैसे जीते 2003 में, तो उस समय विपक्ष वाली जो पार्टी होती है या फिर हम कहें जो रनर होते हैं, तो उनकी फीलिंग जान पा रहे राहुल द्रविड़, ठीक है, फील कर पा रहे थे इनको कैसा फील हो रहा होगा। बट इस समय कोच गांगुली साहब, ठीक है, राहुल द्रविड़ जो भी थे, ये देखिए कि राहुल द्रविड़ कोच, ठीक है, और विराट कोहली, इनकी फीलिंग कोई नहीं जान पा रहा था हालांकि ये हारे हैं और कैसा फील कर रहे हैं। This world would be the last for golden generation of India stars as Rohit Kohli, Ravindra Jadeja, R Ashwin and a few other are unlikely to be round for the 2027। कि अभी जो गोल्डन एरा है, गोल्डन टाइम है इस जनरेशन का, रोहित कोहली और ये रो-, रोहित हो, कोहली है, रविंद्र जडेजा है, आर अश्विन है, हो सकता है ये 24-27 में दोबारा से होगा तो उसमें भी ये खेलें, ठीक है। Edition at South Africa, Zimbabwe, Namibia, ठीक है, ये सारे के सारे जितने भी प्ले-, अ, आपके टीम है जितने देश की, वो सब खेलेगी। अब देखते हैं आगे क्या होता है, फिलहाल तो दूसरे की उम्मीद की जा सकती है नेक्स्ट वाले की। India I C C title drought since 2013, 2013 से सूखा पड़ा हुआ इंडिया जीत नहीं पा रहा है। Continue but there was no shame, शर्माने वाली कोई बात नहीं। इन द लेटेस्ट डिफीट, जो हाल फिलहाल में हम हारे हैं world cup, as the better team won, लेकिन टीम बेटर होती है वो जीतेगी जीतेगी, ठीक है, हम हारे हैं इसमें शर्म वाली कोई बात नहीं है, हमने अच्छा परफॉर्मेंस किया था। तो इसके लिए हमें क्या करना चाहिए, थोड़ा सा अपने आप को फिट तो पानी चाहिए, ठीक है। आज का एडिटोरियल आई होप सो आपको समझ में आया होगा और मज़ा भी आया होगा, ठीक है। तो ये थी आज की बुक ऐप। टेलीग्राम चैनल से ज़रूर जाके जुड़ जाइए, वहाँ से बुक ऐप लीजिए, पढ़िए खुद से, जब आप पढ़ेंगे तभी आपको अच्छा लगेगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में, तब तक के लिए bye bye, take care, have a good day.